हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सबका स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखे होंगे और नेचुरल तरीके से ज़िंदगी जीते होंगे। हमारी कोशिश है कि आप दवाई ना खाएं और अननेसेसरीली आपको अस्पताल ना जाना पड़े। सही तरीके से अगर आप हर प्रॉब्लम को सॉल्व करते रहोगे और वीडियो के माध्यम से चाहे हो, चाहे मेरी जो किताब है my health in my hand, उसका उपयोग करके acupressure के माध्यम से हो, ayurveda के माध्यम से हो, अपना हर बीमारी दोस्तों आप घर बैठे ठीक कर सकते हो। आज का जो खास टॉपिक है दोस्तों, वो एक कॉमन प्रॉब्लम है। अक्सर क्या आप देखे होंगे Urine Infection, चाहे मेल हो या फीमेल हो, लोगों को हो ही जाता है। Urine Infection ऐसा सब्जेक्ट है, ऐसा टॉपिक है, इससे सबको दोस्तों कभी ना कभी रूबरू होना पड़ता है। यूरिन में इन्फेक्शन होना, यूरिनरी ट्रैक जो है वहाँ पे पत्थरी वगैरह कभी बन जाना, कभी यूरिन Drop Drop होके होना, यूरिन रोक ना पाना, या फिर बहुत ज़्यादा यूरिन में स्मेल होना, साथ साथ यूरिनरी bladder और अलग-अलग जो, अ, जगह है जैसे यूरेथ्रा वगैरह हो गया, ये सब में संक्रमण हो जाना, ये सब चीज़ें दोस्तों एक आम बात है। बहुत सारा कारण है, खास करके जो डायबिटीज़ के मरीज हैं उनको इस तरीके का पुराना संक्रमण होता है, या फिर खास करके जो लेडीज हैं उनको बहुत ज़्यादा संक्रमण होता है। गर्भावस्था में तो बिल्कुल संक्रमण का खतरा ज़्यादा बढ़ जाता है। कोई अगर पेशेंट है घर में बहुत दिन से पड़ा हुआ है, उसका Urine Infection भी दोस्तों होता है। गलत तरीके से टॉयलेट का इस्तेमाल होना या फिर गंदे जगह पे टॉयलेट करना, ये सब चीज़ें भी दोस्तों एक आम कारण है। कई बारी बहुत ज़्यादा दोस्तों फीवर होना, इन्फेक्शन के कारण सीवियर लक्षण के अंदर फीवर होना, और एंटीबायोटिक वगैरह दिए बिना फीवर ना कम होना। दूसरा है भयंकर पेन होना निचले पेट में, या फिर यूरिन पास करते समय बहुत कठिनाई होना और पेन के साथ यूरिन होना, या फिर Drop Drop होके यूरिन होगा, कोशिश करोगे और बार बार टॉयलेट जाने को मन करना और मगर यूरिन प्रॉपरली ना हो पाना। prosrate में प्रॉब्लम होने से भी मेल को देखा गया है इस तरीके का भी दोस्तों समस्या होती है। prosrate एनलार्ज हो जाने से या prosrate में किसी भी तरीके का संक्रमण हो जाने से भी ये समस्या होती है। महिलाओं में यूट्रस वगैरह में या वेजाइना में अगर संक्रमण होता है तब भी दोस्तों ये समस्या होती है। अक्सर के कोशिश करनी चाहिए कि एक तो सफिशिएंट आप पानी पिएं जिससे आपका शरीर डिटॉक्सीफाइड प्रॉपरली हो सके, आपका जो गुर्दा है, आपका जो किडनी है, ये अच्छे से काम कर सके। दूसरी बात है कि हमारे खाने में यानी हमारे भोजन में कम मसालादार खाद्य पदार्थ हम लें। कोल्ड ड्रिंक्स हो गया, शराब हो गया, आपका गुटखा हो गया, सिगरेट हो गया, तंबाकू हो गया, ये बहुत जल्दी हमें दोस्तों संक्रमित करता है। पेट बड़ा होना यानी टमी में बहुत ज़्यादा फैट जमे रहना, खास करके लोअर एब्डोमेन में अगर बहुत ज़्यादा फैट होता है तब भी दोस्तों हमको यूरिन में प्रॉब्लम हो सकता है। साथ साथ अगर हम बहुत ज़्यादा पेशाब को रोक के रखते हैं, खास करके महिला में देखा गया है कि बहुत ज़्यादा पेशाब को रोकते हैं क्योंकि टॉयलेट वगैरह प्रॉपरली कभी-कभी नहीं मिलता है उसके कारण से। इससे क्या होती है कि संक्रमण का दोस्तों खतरा बढ़ जाता है। तो ये सब चीज़ें भी दोस्तों करने से आप बचिए। नारियल का पानी दोस्तों बहुत ही लाभकारी है। दिन में अगर एक भी आप नारियल का पानी लेते हो, खासकर गर्मी के समय में, तो आपको Urine Infection होगा नहीं, अगर है तो दोस्तों वो ठीक हो जाएगा। अनार का जूस, अगर Urine Infection हो गया है, दिन में तीन चार बार आप अनार का जूस जरूर दें। उसमें आप थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट डाल के अगर एक एक गिलास आप लेते रहोगे तो दोस्तों आपका नेचुरल तरीके से ही इन्फेक्शन खत्म हो जाएगी। कई बार दोस्तों देखा गया है कि आप हल्दी, कच्ची हल्दी को अगर आप पानी में डाल के अच्छे से ग्राइंडिंग वगैरह कर लें या फिर उसको उबाल लें, उबाल के ठंडा होने दें, छान के अगर आप उसको पीते हो तो आपका Urine Infection ख़त्म हो जाता है और आपको एंटीबायोटिक भी नहीं लेना पड़ता है। दोस्तों बार बार अगर आपको Urine Infection होती है तो फिटकरी जो होती है उसको पानी में डाल के पाँच मिनट रखें, एटलीस्ट दो तीन लीटर पानी में। उसके बाद उस पानी को दिन भर अगर आप पीते रहोगे थोड़ा थोड़ा करके, तीन चार दिन में Urine Infection दोस्तों ख़त्म हो जाती है। पेशाब करने के बाद यानी यूरिन करने के बाद हल्दी पानी से या फिर आपका फिटकरी पानी से अगर हम अपना पेनिस या वेजाइना को साफ करते हैं तब भी हमारा Urine Infection दोस्तों ख़त्म हो जाता है। तो ऐसे छोटे छोटे टिप्स दोस्तों आप अपने घर में इस्तेमाल कर सकते हो।
इसके साथ साथ तीन चार और बढ़िया टिप्स देता हूं जो आपको Urine Infection से बचाएगा और भयंकर से भयंकर Urine Infection है वो दोस्तों ठीक हो जाएगा। ऐसे हजारों टिप्स दोस्तों मैं अपनी किताब MY HEALTH IN MY HAND में दिया हूँ। आप अलग अलग बीमारी से बच सकते हो बिना दवाई के। MY HEALTH IN MY HAND, इसे आप online Amazon से तुरंत मंगाएं और इस्तेमाल करो। ये रेफरल किताब है, आप इसको इस्तेमाल करके कई बीमारियों से दोस्तों बच भी सकते हो और आपको कभी भी अस्पताल नहीं जाना पड़ेगा। दोस्तों ये है अंग्रेजी किताब। जो लोग हिंदी नहीं पढ़ पाते हो, अंग्रेजी पढ़ पाते हो, उनके लिए है MY HEALTH IN MY HAND। 600 page की किताब है, दो ढाई हज़ार दोस्तों इसमें टिप्स है, आप इसका इस्तेमाल जरूर करें। दोस्तों ये है MY HEALTH IN MY HAND का हिंदी वर्जन। इसमें लगभग इक्यावन बीमारियों का इलाज बताया गया है, साथ साथ acupressure का पूरी नॉलेज। आशा करता हूँ किताब आपको काफ़ी फ़ायदा देता होगा और जिनके पास नहीं है अभी तुरंत मंगाएं Amazon से और इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों गेहूं के 10-15 दाने रात को एक गिलास पानी में भिगो दें, सुबह उससे छान लें और उसी पानी में 25 ग्राम गुड़ मिला के अच्छे से उसको ग्राइंडिंग में मिला दें। उसको अगर आप पीते हो सुबह सुबह तो भी दोस्तों Urine Infection से फ़ायदा होता है। गुड़ के जगह आप मिश्री का भी दोस्तों इस्तेमाल कर सकते हो। इससे यूरिन पास करते समय जलन कम हो जाती है और धीरे धीरे इन्फेक्शन खत्म हो जाती है। इलायची के दाने और सौंठ का चूर्ण बराबर मात्रा में लेकर अनार के रस या दही में मिलाएं, फिर इसमें थोड़ा सा पानी मिला के और हल्का सा सेंधा नमक इसमें मिलाएं, फिर इसको दोस्तों पिएं। इससे भी Urine Infection दोस्तों ठीक हो जाता है। नारियल के पानी में गुड़ और धनिए का चूर्ण मिलाकर पीने से Urine Infection में दोस्तों आराम मिल जाता है। कई बार महिलाएं तेज यूरिन आने पर भी रोक के रखते हैं, ऐसा करने से दोस्तों बहुत खतरनाक परिस्थिति बनती है और इन्फेक्शन दोस्तों काफ़ी बढ़ जाता है। हमेशा साफ सुथरे टॉयलेट का ही इस्तेमाल करें और कभी भी यूरिन को दोस्तों ना रोकें। इसके साथ साथ मैं आपको acupressure का कुछ पॉइंट दिखाता हूं जो आपको दोस्तों हेल्प करे। एक तो मैं हमेशा कहता हूं कैसा भी आपको यूरिन की समस्या है, एक तो पॉइंट नंबर 18 मेरे किताब में है, आप देखिएगा। पॉइंट नंबर 18 होता है आपका यूरिनरी bladder, ये यहाँ है। आप इसको जब भी यूरिन पास करने के लिए जाते हो तो ये पॉइंट को जरूर दबाएं, यहाँ और फिर यहाँ, ये वाला हिस्सा। इसके साथ साथ दोस्तों किडनी का पॉइंट, पॉइंट नंबर 26, इसे दबानी है। उसके साथ साथ पॉइंट नंबर 11 मेल के लिए यहाँ पे आपका prosrate होता है, आप इसे भी स्टिमुलेट करें जब भी आप यूरिन पास करने के लिए जाते हो, टॉयलेट में बैठ के पॉइंट को आप दबाएं। उसी के साथ साथ जैसे ये ग्यारह नंबर पॉइंट है, उसे थोड़ा अगर इधर आते हो, आगे बढ़ते हो, एक उंगली छोड़ के आपका यहाँ पे आ जाता है पेनिस एंड वेजाइना बारह नंबर पॉइंट, तो इसको भी आप स्टिमुलेट कर सकते हो। उससे आगे बढ़ते हो दोस्तों, तेरह नंबर पॉइंट है, एक उंगली छोड़ के, खास करके महिलाओं के लिए आपका यूट्रस का पॉइंट। इसको अगर सही ढंग से दोस्तों स्टिमुलेट करते हो तो कभी भी आपको इन्फेक्शन नहीं होगा। दोस्तों एक चीज़ याद रखें, बहुत ज़्यादा अगर इन्फेक्शन रहता है तो आपको सोलह नंबर पॉइंट में बताता हूँ, जो आपका लिम्फेटिक सिस्टम है यानी लिम्फ का पॉइंट है, वो आपका इस तरीके से यहाँ है। यहाँ से आप जस्ट चार उंगली नापोगे और यहाँ दबाओगे, इससे आपका इन्फेक्शन दोस्तों कम होगा। ये वाला पॉइंट और यहाँ पे ये वाला पॉइंट, पॉइंट नंबर सिक्सटीन किताब में आप इसको अच्छे से देख पाओगे, फोटो के साथ है। तो इसको जब भी, एक तो सुबह शाम तो आप दबाएं, और जब भी बाथरूम टॉयलेट जब जाते हो तो ये पॉइंट को दोस्तों दबाते रहो, तो इससे आपको इन्फेक्शन कम होगा, उसका खतरा भी दोस्तों कम होते जाएगा। और आपका यूरिनरी ट्रैक में जो भी इन्फेक्शन है, यूरिनरी ट्रैक में जो भी समस्या है, इवन छोटे छोटे स्टोन भी है दोस्तों बाहर आ जाएंगे। bladder, यूरिनरी ट्रैक और आपका किडनी वगैरह अच्छा काम करेगा। बीमारी हो या ना हो, ये पॉइंट वगैरह दबा के आप अपने आप को बेहतर ढंग से रख सकते हो, बिना दवाई के अच्छे से शरीर को डिटॉक्सिफाइड दोस्तों कर सकते हो। क्योंकि शरीर का जहर अगर तरीके से बाहर नहीं निकलेगा दोस्तों, हमें बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ेगा। बार बार अगर आप एंटीबायोटिक खा के चीज़ का समाधान कर रहे हो दोस्तों, ये भी बहुत बढ़िया चीज़ नहीं है, क्योंकि शरीर फिर अपना काम करना बंद कर देता है, डिपेंडेंसी बढ़ जाती है दवाई की तरफ। इसलिए एलोपैथी डॉक्टर भी कहते हैं बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक ना खाएं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको फ़ायदा देगा। सौंफ का पानी दोस्तों मैं हमेशा कहता हूँ, रात में तीन चार चम्मच सौंफ पानी में भिगो के रखो, सुबह उसको एक लीटर पानी में और मिला के अच्छे से उबालें और ठंडा करके बॉटल में रखें, मिश्री मिला के कम से कम दो तीन चम्मच दिन भर अगर पीते रहोगे, अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो फिर आपका इससे वेट लॉस भी होगा, पेट भी साफ होगा, साथ साथ आपका यूरिन संबंधित समस्याएं भी दोस्तों दूर होगी, मेमोरी अच्छी हो रहेगी, आंख की पावर बढ़ेगी, चेहरे में ग्लो होगी, स्किन वगैरह दोस्तों अच्छा रहेगा। आशा करता हूँ ऐसे हज़ारों टिप्स दोस्तों आपको मेरे किताब में भी मिलेगी और आगे मेरे वीडियो भी देखते रहें, मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बनाता रहूँगा। बहुत ज़्यादा आपको समस्या है, खास करके स्पाइन रिलेटेड, कमर में हो, गर्दन में हो, टांगों में प्रॉब्लम हो रही है, हाथों में प्रॉब्लम आ रही है, सरदर्द हमेशा रहती है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस है या लंबर स्पॉन्डिलोसिस है या घुटने बहुत ज़्यादा समस्या है, डॉक्टर सर्जरी के लिए कहता है, तो आप नोएडा आएँ, एक बार ज़रूर मिलें, इसका समाधान आपको डेफिनेटली मिलेगा। अदरवाइज वीडियो देख के, किताब को फॉलो करके आप बहुत सारा बीमारी अपने घर बैठ के भी दोस्तों ठीक कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम है व्हाट्सअप करें double eight double zero four zero three seven five eight या फिर double eight two double six seven six three zero three में। यहीं पे विदाई लेता हूँ दोस्तों, फिर कोई नई वीडियो के साथ नई जानकारी के साथ आता हूँ। तब तक विदाई दें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।